ओम नमो नारायण। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। कार्तिक के पूरे महीने में हमारे इस चैनल पर Kartik maas महात्म्य की कथाएं सुनने के लिए सबसे पहले तो आप सभी का हार्दिक आभार। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि Kartik maas का उद्यापन, कार्तिक महीने में किए गए व्रतों का उद्यापन कब और कैसे करना चाहिए। साथ ही आप जानेंगे कि कार्तिक पूर्णिमा का स्नान या व्रत आपको किस दिन करना है, क्योंकि इस बार कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही Chandra grahan लगने वाला है, तो उस समय आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। क्योंकि पूर्णिमा की तिथि को गंगा जी में या अन्य पवित्र नदियों में स्नान करने की परंपरा है, तो क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा के दिन Chandra grahan लगने वाला है, ऐसे में आप स्नान और दीपदान कैसे कर सकते हैं। कार्तिक उद्यापन किन किन लोगों को जरूर करना चाहिए। जो लोग नियमित रूप से केवल कथाएं सुनते हैं, क्या उन लोगों को भी Kartik maas का उद्यापन करना चाहिए, या और भी बहुत सारे प्रश्न हैं जिनका जवाब इस वीडियो में आपको आज मिलने वाला है। तो इस बार 7 नवंबर 2022 सोमवार के दिन कार्तिक पूर्णिमा है, जिस दिन देव दिवाली भी मनाई जाएगी। और जो लोग भी कार्तिक पूर्णिमा का उपवास रखते हैं उन्हें इसी दिन उपवास रखना चाहिए, क्योंकि अगले दिन 8 नवंबर मंगलवार को Chandra grahan लगेगा, जिसका सूतक सुबह से ही प्रारंभ हो जाएगा। Chandra grahan शाम के समय लगेगा। और क्योंकि ग्रहण के दिन यदि सूतक काल लगता है, क्योंकि जब ग्रहण हमारे देश में दिखाई देता है तो उसका सूतक काल भी मान्य होता है, और मान्यताओं के अनुसार सूतक काल की अवधि में किसी भी तरह का कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है। इस दिन आप केवल स्नान दान कर सकते हैं, लेकिन व्रत उपवास आपको 7 नवंबर को ही रखना चाहिए। तो देखिए, 7 नवंबर को ही आपको Kartik maas का उद्यापन भी कर लेना चाहिए। वैसे तो Kartik maas के उद्यापन की जो विधि है वो चतुर्दशी तिथि से, यानी कि जिस दिन वैकुंठ चतुर्दशी होती है, जिसे हरिहर मिलन की तिथि भी कहते हैं, उस दिन से ही प्रारंभ हो जाती है। ऐसे में कुछ काम ऐसे होते हैं जो आपको चतुर्दशी तिथि से प्रारंभ करने चाहिए। जो लोग पूरे Kartik maas के नियमों का पालन ना कर पाए हों, पूरे महीने में व्रत उपवास ना रख पाए हों, कुछ कुछ मुख्य व्रत होते हैं वो नहीं रख पाए हों, तुलसी जी की सेवा पूजा लगातार ना कर पाए हों, तो ऐसे में पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि कार्तिक शुक्ल एकादशी यानी कि देव उठान एकादशी के दिन से ही भीष्म पंचक व्रत भी प्रारंभ हो जाते हैं, जो पूरे 5 दिन तक चलते हैं। ऐसे में एकादशी के दिन से लेकर कार्तिक पूर्णिमा तक आप इन 5 दिनों में भी पूरे Kartik maas के किए गए पुण्य का लाभ उठा सकते हैं। आप केवल इन 5 दिनों में भी यदि नियमित रूप से तारा भोजन कर लें, अपनी कोई प्रिय वस्तु, प्रिय अन्न का त्याग कर लें, या सुबह और शाम आप स्नान करें, जो कार्तिक snan कहलाता है, जैसे कि सुबह को ब्रह्म मुहूर्त में और शाम को आप स्नान करके तारा भोजन कर सकते हैं, क्योंकि तारा भोजन में केवल एक समय ही भोजन किया जाता है, जो कि शाम को तारा उदय होने के बाद ही कर लिया जाता है। भोजन शुद्ध सात्विक होना चाहिए। इस प्रकार से अगर आप भीष्म पंचक व्रत रखते हैं तब भी आपको Kartik maas का उद्यापन 7 नवंबर को करना चाहिए।
कार्तिक महीने में जो भी स्त्री पुरुष व्रत परायण होते हैं उन्हें अन्न का दान करना चाहिए। अन्न के दान से बढ़कर कोई दान नहीं। इनके अलावा अपने भोजन में से पहला ग्रास गौ ग्रास के रूप में निकालना चाहिए। भगवान की कथाओं और लीलाओं का नित्य श्रवण करना चाहिए। ब्रह्मचर्य में रहकर गृहस्थ धर्म को निभाना चाहिए। बुद्धिमान लोगों को चाहिए कि पराया अन्न, पराया धन, पराई स्त्री, पराई शैया का भी परित्याग करना चाहिए। उड़द, शहद का सेवन व्रती को कार्तिक के महीने में नहीं करना चाहिए। कार्तिक का व्रत रखने वाले जो भी व्रती हैं उन्हें इष्ट देव, वेदशास्त्र, पुराण, ब्राह्मण, गुरु, गौ, व्रती, स्त्री, राजा और महापुरुषों की भूल कर भी निंदा बुराई नहीं करनी चाहिए। व्रती पुरुष या फिर स्त्री किसी भी रजस्वला स्त्री या कन्या का स्पर्श ना करे। ऐसा करने से बड़ा भारी दोष लगता है। रजस्वला स्त्री के स्पर्श से युक्त कौवों का जूठा और सूतक युक्त घर का भी अन्न नहीं खाना चाहिए। इन तीनों की एक ही कोटि होती है, यानी कि ये तीनों एक ही प्रकार के पापदायक होते हैं। गृहस्थ पुरुष को सदा ही रविवार के दिन आंवले का त्याग करना चाहिए। अब जानिए उद्यापन विधि के बारे में। इस बार 6 नवंबर रविवार को बैकुंठ चतुर्दशी है और रविवार का दिन होने के कारण इस बार आप तुलसी जी की पूजा करते समय कुछ खास सावधानियां जरूर बरतें। वैसे तो रविवार को तुलसी जी का स्पर्श नहीं किया जाता है। ऐसे में यदि आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही 7 नवंबर को ही उद्यापन करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि तुलसी जी को जल भी अर्पित किया जाता है, उनकी पूजा करते समय उन्हें स्पर्श भी किया जाता है। तो ऐसे में अगर आप इस बात का विचार करते हो तो आपको फिर 7 नवंबर को ही उद्यापन भी करना चाहिए। तो देखिए, उद्यापन के दिन तुलसी जी की पूजा अवश्य की जाती है। व्रती मनुष्य को कार्तिक शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को व्रत की पूर्ति और भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन करने वाले व्यक्ति को तुलसी जी के ऊपर एक सुंदर मंडप बनाना चाहिए जिसमें 4 दरवाजे लगे होने चाहिए। 4 दरवाजों को आप प्रतीक रूप में भी बना सकते हैं। फिर उस मंडप में सुंदर बंधनवार लगाकर उसे फूल से, फूल मालाओं से सजाना चाहिए। सुंदर जो रंग बिरंगी कतरनें आती हैं उनसे आप सजा सकते हैं। अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप मंडप बना लें। अगर मंडप नहीं भी बना पाते हैं तो तुलसी जी के पौधे को आप चुनरी ओढ़ाकर भी इस प्रकार से मंडप की तरह उनका ध्यान कर सकते हैं। अगर आप मंडप बनाते हैं तो उसमें 4 दरवाजे होने चाहिए। फिर उस मंडप में सुंदर बंधनवार लगाकर उसे फूलों से और फूल मालाओं से सजाना चाहिए। चारों द्वारों पर आपको अलग-अलग मिट्टी के द्वारपाल रखने चाहिए, स्थापित करने चाहिए। ये द्वारपाल हैं पुण्यशील, सुशील, जय और विजय। ये चारों द्वारपाल ही भगवान विष्णु के बैकुंठ लोक में भी स्थापित रहते हैं, तो इनकी स्थापना करनी चाहिए, इनका ध्यान करके उनका पूजन करना चाहिए।
तुलसी जी की जड़ के पास में ही आपको जो भी पूजन सामग्री है वो रखनी चाहिए। तुलसी जी के पौधे को एक आप चौकी पर स्थापित कर लें, नहीं तो आप जहाँ पर भी पूजा करते हैं वहाँ पर गेरू से या गाय के गोबर से लीप लें। और गाय के गोबर में तो बहुत शुद्धता, बहुत पवित्रता होती है। जहाँ पर गाय के गोबर का इस्तेमाल होता है वहाँ पर सभी तैंतीस कोटि देव देवताओं का भी वास हो जाता है। अब आप एक कलश की स्थापना कर सकते हैं। कलश में आप अंदर जल भरें, उसके ऊपर आप नारियल रखें। नारियल के ऊपर ही आप भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी जी की मूर्ति या तस्वीर की स्थापना भी करें। भगवान कृष्ण की मूर्ति या तस्वीर हो तो आप उनकी भी स्थापना इस समय करके उनका भी पूजन आप कर सकते हैं, क्योंकि देवउठान एकादशी को भगवान विष्णु चार महीने की योग निद्रा का त्याग करते हैं और द्वादशी तिथि को जब भगवान शयन से उठते हैं तब त्रयोदशी तिथि को देवताओं ने उनका दर्शन किया, चतुर्दशी को सबने उनकी पूजा की, इसलिए इस दिन भी उसी तिथि को भगवान की पूजा अर्चना जरूर की जाती है। जो लोग Kartik maas के नियमों का पालन नहीं करते उन्हें भी चतुर्दशी को भगवान का भजन, कीर्तन और पूजन और व्रत की कथा अवश्य ही पढ़नी या सुननी चाहिए। इस दिन शांत और शुद्ध मन से श्रद्धापूर्वक उपवास भी करना चाहिए। वैकुंठ चतुर्दशी के दिन भक्तों को उपवास भी रखना चाहिए। उपवास करने के बाद शाम को ही व्रत खोलकर व्रत का उद्यापन किया जाता है। सुबह से लेकर शाम तक आप उपवास रखें और इस दिन आप तिल और खीर से आहुति दें। देवताओं की प्रसन्नता के लिए तिल और खीर की आहुति दी जाती है। ब्राह्मणों को दान दक्षिणा दी जाती है। यदि संभव हो तो ब्राह्मणों को चाहे एक दो जितनी भी आपकी सामर्थ्य हो उतने ब्राह्मणों को अपने घर पर बुलाकर उन्हें शुद्ध सात्विक भोजन कराकर उन्हें अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान दक्षिणा, अन्न या वस्त्रों का दान भी देना चाहिए। व्रत का उपदेश करने वाले आचार्य का, यानी कि अपने घर पर यदि हो सके तो पुरोहित जी को बुलाकर उनका भी पूजन आपको करना चाहिए, उन्हें भी दान दक्षिणा देनी चाहिए। फिर इसके बाद सबसे अंत में ब्राह्मणों से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे विप्रो, आप सभी की कृपा से भगवान विष्णु मुझ पर सदा प्रसन्न रहें और इस व्रत के प्रभाव से पूर्व जन्मों में किए हुए मेरे सभी पाप नष्ट हो जाएं। भगवान के पूजन से मेरे सभी मनोरथ पूर्ण हो जाएं और अंत में मुझे वैकुंठ लोक की प्राप्ति हो। इस प्रकार की प्रार्थना करते हुए ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करके उन्हें विदा करना चाहिए। इसके बाद ही अपने पूरे परिवार सहित शुद्ध सात्विक भोजन करना चाहिए। इस प्रकार Kartik maas के व्रत का पालन करने वाला मनुष्य निष्पाप और मुक्त होकर भगवान विष्णु के वैकुंठ लोक को अवश्य ही जाता है। कार्तिक व्रत के इन नियमों का प्रचार करने वाले, यानी कि जो लोग इन नियमों को दूसरों को बताते हैं, उन भक्तों के भी सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। जिन लोगों ने भी कार्तिक महीने में केवल कथाएं सुनी हैं उन लोगों को Kartik maas का उद्यापन करने की वैसे तो आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन फिर भी आपकी श्रद्धा है, इस दिन आप चाहे चतुर्दशी हो या Purnima का दिन हो, आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए कुछ न कुछ दान जरूर करें।
उद्यापन आपको अपनी सामर्थ्य के अनुसार ही करना चाहिए। जैसे कि कुछ लोग ब्राह्मण और उनकी पत्नी को वस्त्रों का दान करते हैं, जैसे कि ब्राह्मण की पत्नी के लिए सुहा की सामग्री और साड़ी वगैरह जो भी आभूषण होते हैं वो आप दे सकते हैं। ब्राह्मण के लिए आप धोती वगैरह, कुर्ता पैजामा दे सकते हैं। अगर ऐसी सामर्थ्य नहीं है तो आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार केवल दक्षिणा का और फल मिठाई का दान भी उन्हें दे सकते हैं। यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि उद्यापन करने वाले भक्तों को इस दिन दान दक्षिणा जरूर ही देनी चाहिए। और तुलसी जी के पौधे का पूजन तो आपको पूरे कार्तिक महीने में करना ही है, लेकिन उद्यापन वाले दिन भी आपको ये काम अवश्य ही करना चाहिए, क्योंकि 8 नवंबर को Chandra grahan लगेगा, सूतक काल पूरे दिन मान्य रहेगा। ऐसे में आप 7 नवंबर को भी उद्यापन संबंधी कार्य कर सकते हैं। यदि संभव हो तो कार्तिक पूर्णिमा का उपवास रखें और उपवास करते हुए आप अपने सामर्थ्य के अनुसार आसपास के मंदिर में जाकर दीपदान करें, क्योंकि इस दिन देव दिवाली भी मनाई जाती है। अपने घर के मुख्य द्वार पर और अपने आसपास चारों दिशाओं में आप दीपक जरूर जलाकर रखें। बहते जल में यदि संभव हो तो दीपदान करना चाहिए। ऐसा करने से भी Kartik maas के नियमों का पालन करने वाले या Kartik maas का जो लोग व्रत रखते हैं उनका भी पुण्य आपको एक दिन में ही प्राप्त हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि भीष्म पंचक व्रत भी इस दौरान रखे जाते हैं, जो कि एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक होते हैं। 5 दिनों तक भी आप सभी नियमों का पालन कर सकते हैं। अगर संभव हो तो हर दिन आपको गंगा जी में स्नान करना चाहिए। जिनके लिए ऐसा करना संभव ना हो वो नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान करें, माँ गंगा का ध्यान करें, धरती माता को प्रणाम करें, सूर्य देवता को जल अर्पित करें। और अगर आप कार्तिक के महीने में गौ माता की पूजा करते हैं, गौशाला में हरे चारे का या दक्षिणा का दान करते हैं या गौशाला में या गाय के आसपास दीप जलाते हैं, तो 33 कोटि देवी देवताओं की पूजा भी आप अपने आप ही कर लेते हैं। गौ माता की पूजा सेवा करने से बहुत पुण्य मिलता है। हो सके तो इस दिन गाय का दान भी आप कर सकते हैं। तो ये थी Kartik maas के उद्यापन संबंधी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा Kartik maas के बाद, क्योंकि पूर्णिमा के अगले दिन से मार्गशीर्ष मास प्रारंभ हो जाएगा और मैं आपको अब तक रुकी हुई जो भागवत कथा थी सबसे पहले वो सुनाऊंगी। साथ साथ आप मार्गशीर्ष मास महात्म्य की कथाएं भी हमारे चैनल पर उसी तरह से सुन सकते हैं जैसे आपने पूरे महीने में Kartik maas महात्म्य की कथाएं सुनी थी। उम्मीद करती हूँ आप आगे भी हमसे इसी तरह से जुड़े रहेंगे।